Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम पढ़ रहे हैं Chapter नंबर 15 जिसका नाम है light. हमने आपको लास्ट क्लास में क्या-क्या बता दिया है? हमने आपको लास्ट क्लास में बता दिया है कि light क्या होती है और अगर प्लेन मिरर है तो उससे रिफ्लेक्शन किस तरह से होता है। ठीक है, आज मैं आपको बताऊंगी कि रिफ्लेक्शन बाय स्फेरिकल या फिर कर्व्ड मिरर कैसे होता है। ओके, अब आप ये सोचेंगे कि कर्व्ड मिरर या स्फेरिकल मिरर क्या होते हैं। वेल, अगर आप खाने के टेबल पर बैठते हैं और खाना आने में कुछ देरी हो तो आप जनरली स्पून के साथ खेलते हैं। किस तरह से आप इस स्पून को जब सामने की तरफ रखते हैं, जो उसका कर्व इस तरीके का हॉलो वाला जो फेस होता है उस पर देखते हैं तो आपकी इमेज आपको उल्टी नज़र आने लगती है। और जैसे ही आप स्पून को क्या करते हैं, टर्न करते हैं, तो जो उठा हुआ पोर्शन होता है उसमें आप सीधे दिखते हैं। तो ये क्या है, यही होता है आपका कर्व्ड या फिर स्फेरिकल मिरर। तो आज जानते हैं हम इस कर्व्ड और स्फेरिकल मिरर के बारे में। साथ में हम देखते हैं कि जब इस तरह के मिरर पर जब light रेज पड़ती है तो उन light रेज के वजह से कौन सा मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है और कौन सा मिरर रियल इमेज बताता है। टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आपको दो चीज़ें बता दूं, वर्चुअल इमेज के बारे में और रियल इमेज के बारे में। जो हम कुछ वर्ड्स आगे यूज़ करेंगे उन सभी के बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देना चाहती हूँ। ऑल्दो आपको पता ही होगा कि जो रियल इमेज है मतलब उसका मतलब क्या होता है कि अगर किसी भी मिरर के थ्रू रियल इमेज बन रही हो या फिर अगर आप मिरर के सामने कोई स्क्रीन रख दें और अगर वैसे का वैसा ही जो, अ, इमेज है वो उस पर फॉर्म हो रहा है तो उसे ही हम रियल इमेज कहते हैं। जो मिरर के अंदर दिखती है उसको आप वर्चुअल इमेज मान सकते हैं या वर्चुअल इमेज कह सकते हैं। वर्चुअल इमेज मतलब कि जो रियल ना हो, ओके, जो आपको स्क्रीन पर ना दिखे वो virtual image, okay, real image and virtual image. Erect image या इरेक्ट का भी मैं वर्ड का यूज करूंगी। इरेक्ट का मतलब भी होता है जो बिल्कुल वर्टिकल हो और सेम हो या समान हो या वर्चुअल या रियल हो, वो इरेक्ट इमेज कहलाती है। ठीक है, तो इन तीनों वर्ड्स का मैं आगे यूज करने वाली हूँ, इसलिए ज़रूरी है कि रियल इमेज, वर्चुअल इमेज और इरेक्ट इमेज क्या है इनके बारे में आपको ऑलरेडी पता हो। तो चलिए शुरू करते हैं reflection of light by curved surface. Okay, so जैसा मैंने आपको बताया कि जो कर्व्ड सरफेस है उसका एग्जाम्पल अगर मैं देखूं तो वो स्पून है, जिसमें आपको दो तरीके के सरफेस मिलते हैं, एक जो अंदर की तरफ गहरा हो और दूसरा जो थोड़ा उठा हुआ हो। ठीक, तो जो गहरा होता है, जो गुफा टाइप होता है, उसको हम कहते हैं concave mirror. क्या कहते हैं? Concave mirror. और जो थोड़ा उठा हुआ सा पोर्शन है ना स्पून का आपका, उसको आप कहते हैं Convex mirror. तो आज हम आपको यही बताते हैं कि जो आपका स्फेरिकल मिरर है एक्चुअल में वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है concave mirror और एक होता है Convex mirror. ओके, सो Concave mirror जैसा मैंने आपको बताया कि किस तरह से होगा, अंदर की तरफ गहरा। If the reflecting surface of the mirror is the inside of the curve, it is called the concave mirror. अगर जो आपका सरफेस है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, वो इनसाइड है, ठीक है, तो हम उसे concave mirror कहते हैं। If the reflecting surface is the outside of the curve, अगर कर्व का बाहरी हिस्सा है या आउटसाइड एरिया है तो हम उसको क्या कहते हैं, Convex mirror. अब हो सकता है कि आपको ये चीज़ें इतनी समझ में नहीं आई हो, तो चलिए हम आपको एक अच्छा सा ड्रॉ करके बताते हैं डायग्राम कि किस तरह से ये इमेजेस बनती हैं या फिर Concave क्या होता है और कॉन्वेक्स क्या होता है। तो जैसे हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, हम पढ़ रहे हैं स्फेरिकल या किसके बारे में, कर्व्ड मिरर के बारे में। अब रिफ्लेक्शन किस तरह से होता है ये तो हम आगे जानेंगे, पहले हम इनके बारे में जान लेते हैं कि एक्चुअल में ये होता कैसे है। मान लीजिए कि इस तरह का एक स्फेरिकल मिरर था, ठीक है। अब आपने क्या किया, इसको दो भागों में काट दिया, यहाँ या दो पार्ट्स में आपने इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है ना। अब इसके बाद आपने क्या किया कि इस हिस्से को आपने अलग कर लिया, ठीक है। मान लीजिए कि जो कटा हुआ पोर्शन था इसको मैं इस तरह अलग कर लूँगी तो ये ऐसा पार्ट बचेगा, ये क्या है आपका मिरर ही है, ठीक है ना। अब आपने क्या किया, एक साइड पर अंदर की तरफ मर्क्यूरी का पेंट कर दिया या इसको सिल्वर कोटेड कर दिया, ठीक है, इस तरह से, ओके। और एक जो हिस्सा था जिसको आपने लिया, मान लीजिए कि ये, ठीक है, इसको बाहर की तरफ पेंट कर दिया। तो आप अगर जब इस पे इमेज देखोगे तो आपको इस वाले डायग्राम में कहाँ इमेज दिखेगी, यहाँ पे दिखेगी, ठीक है ना। और अगर इस वाले डायग्राम में मैं देखूंगी तो मुझे इमेज कहाँ पर दिखेगी, मुझे इमेज अपनी यहाँ पर दिखेगी, राइट। तो अब मैंने आपको बताया था कि स्फेरिकल मिरर को में दो पार्ट्स होते हैं या स्फेरिकल मिरर जो है वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है Concave और दूसरा होता है कॉन्वेक्स। अब Concave क्या होता है, जो इस तरीके के केव बनाए गहरा हो, ठीक है, ये देखिए जैसे कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे होंगे, ठीक है, जो अंदर की तरफ हो थोड़ा सा गहराई में केव हो, गुफा की तरह हो, वो हो जाएगा आपका Concave. तो ये क्या कहलाएगा आपका, ये कहलाएगा आपका concave mirror, ठीक है। Convex mirror कौन सा होता है, जो बाहर की तरफ उठा हुआ रहता है, वो कहलाता है आपका Convex mirror, ठीक है। समझ में आया होगा I hope आपको। स्फेरिकल मिरर दो तरीके के होते हैं, Concave और convex. The if the reflecting surface of the mirror is the inside of the curve, अगर इनसाइड कर्व है, ठीक है, तो हम उसे Concave कहते हैं। ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ठीक है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस मतलब जहां पर आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, तो ये Concave होता है। और जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है आउटसाइड ऑफ द कर्व होती है उसे हम Convex mirror कहते हैं, जैसे कि हमारे स्पून में होता है। अब आपको लेकिन स्पून में क्या दिखाई देता है, जब इस तरीके के आप गहराई वाले पोर्शन में या केव वाले पोर्शन में अपने आप को देखते हैं तो आपको कैसी इमेज दिखाई देती है? आपको इन्वर्टेड इमेज दिखाई देती है। कैसी इमेज? इन्वर्टेड दिखाई देती है, और जैसे आप दिखते हो वैसे के वैसे दिखाई दोगे। यहाँ वाली इमेज में कैसे आप दिखाई देते हो? आप बिल्कुल सीधे दिखाई देते हो, ठीक है, लेकिन वो वर्चुअल इमेज होती है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले Concave के बारे में और फिर हम देखेंगे कि Convex mirror क्या होता है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम concave mirror को समझेंगे। Concave अगेन मैं आपको बता दूं, जो इस तरह के का मिरर होगा, ठीक है, ये कहलाएगा आपका Concave. आगे हम आपको इसके एप्लीकेशन और इसके जो भी यूजेस हैं जहाँ जहाँ वो बताएंगे, जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि ये Concave एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है ना। तो अभी जानते हैं कि concave mirror क्या है। तो Concave, जैसा मैंने आपको बताया था, एक ऐसा हिस्सा मिरर का, स्फेरिकल मिरर का, जिसके हमने बाहरी पोर्शन पे कलर किया हो। ये जो कलर होता है ना वो मर्क्यूरी का होता है, ठीक है, जो आप आपके इस तरीके के मिरर्स पर देखते हो, जो पीछे का हिस्सा आपने या फिर मिरर में भी आप पीछे का हिस्सा देखो, देखते हो, वो कोटेड रहता है, वो कलर्ड रहता है। तो किसकी कोटिंग की जाती है? मर्क्यूरी की, ठीक है। So concave mirror produces a smaller, bigger and inverted image based on its distance from the object. Concave mirror क्या करता है? Concave mirror जो है वो या तो छोटी इमेज बनाएगा या बड़ी इमेज बनाएगा या फिर इन्वर्टेड इमेज बनाएगा। डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट इससे कितनी दूरी पर है, ठीक है। क्या याद रखना है आपको? पहली चीज, पहली चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि जो concave mirror है वो छोटी, बड़ी और उल्टी इमेज बना सकता है। डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट जो है वो उससे कितनी दूरी पर है, ठीक है। अब ये चीज आगे आपको और क्लियर होती जाएगी, अभी आपको फिलहाल ये तीनों बातें ध्यान में रखनी है। When the distance between object in mirror is large, ठीक है, जब ऑब्जेक्ट के बीच में, मान लीजिए यहाँ पर एक मैंने कैंडल रखी हुई है, ठीक है, जब ऑब्जेक्ट के बीच में और आपके कर्व या फिर जो आपका मिरर है उसके बीच का डिस्टेंस लार्ज होता है तो हमें कैसी इमेज मिलती है? Small and inverted virtual image मिलती है, ठीक है। क्या ध्यान में रखना है आपको? Small and inverted virtual image मिलती है। इसको हम आपको एक्टिविटी के थ्रू आगे और क्लियरली समझाएंगे कि ये किस तरह से छोटी और वर्चुअल इमेज मिलती है। मान लीजिए आपने कैंडल को इसके सामने रखा, ठीक है, तो आप जैसे ही इसके डिस्टेंस को बढ़ा दोगे, कैंडल को आपने काफ़ी दूरी पर रखा है इस मिरर के, तो आपको वो कैंडल इसमें छोटी दिखाई देगी, ठीक है। आपने बहुत दूर रख दिया तो वो छोटी ही दिखाई देगी, लेकिन कैसी? Inverted. As the object is brought closer, और जैसे ही पहले कैसे दिखाई दे रही होगी आपको, कुछ इस तरह की, ठीक है, छोटी दिखाई देगी और काफ़ी मतलब और छोटी अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो इस तरीके की आपको कोई इमेज दिखाई देगी, ठीक है ना। अब अगर क्या कर दिया मैंने, इसको पास में लेकर के आ गई, ठीक है, ये तो हमने पहला केस देखा था जिसमें ये दूर थी। अब हमने क्या किया, इसे लेंस के थोड़े सा पास में लेकर आ जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको लेंस के पास लेकर के आ जाएंगे तो आपको बड़ी सी इमेज इसमें दिखना शुरू हो जाएगी। At a very close distance the image is large and upright. अब अगर इसको आप बहुत ही ज़्यादा पास कर दोगे तो इमेज बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी और वो बिल्कुल अपराइट मतलब बहुत ज़्यादा दिखने लगेगी, पीछे की तरफ चली जाएगी, ठीक है। तो आपको अभी बच्चों जो चीज़ें ध्यान में रखनी है वो चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि जो concave mirror है वो एक तरीके का ऐसा मिरर है जो कि उल्टी इमेजेस को बनाता है, ठीक है, याद रहेगा। अब सीधी भी बना सकता है लेकिन किसी और केस में जो मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक है ना। सीधी और इन्वर्टेड इमेज भी बनाता है, दोनों बनाता है, smaller bigger and inverted image, ठीक है। जब डिस्टेंस ज़्यादा होगा तो ये इमेज छोटी बनेगी और इन्वर्टेड वर्चुअल इमेज ये बनाएगा। जब डिस्टेंस आप कम कर दोगे तो डिस्टेंस जैसे ही पास में हो जाती है, क्लोज हो जाती है, तो इमेज जो है वो बड़ी दिखने लगती है। बहुत ज़्यादा पास आ जाएगी तो क्या होगा, लार्ज हो जाएगी एंड अपराइट हो जाएगी, मतलब कि लेंस के पीछे की तरफ आपको इमेज नज़र आने लग जाएंगी, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको Concave के लिए याद रखना है, ठीक है। Concave जो कि इन्वर्टेड बनाए, स्मॉल या लार्ज भी बनाए, ओके। चलिए आगे देखते हैं। अब इसके कुछ एप्लीकेशंस, ऑल्दो मैं आपको इसके यूजेस और आगे बताऊंगी, कुछ एप्लीकेशन ताकि आपको ध्यान में रहे वो मैं आपको बताती हूँ, जिससे आपको Concave का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा समझ में आ जाए। Concave को कैसे याद रखोगे, केव जैसे गहरी होती है उसी तरीके से जो गहराई वाला आपका मिरर होता है वो concave mirror कहलाता है। The application of concave mirrors lies in the fact that when it is brought closer to an object and a large virtual image is obtained. ठीक है, जैसे ही हम इसको किसी ऑब्जेक्ट के बिल्कुल पास में लेकर के जाते हैं इस तरीके के लेंस को, तो क्या होता है, ये बहुत बड़ी इमेज दिखा देता है उसकी, और साथ ही साथ क्या होती है, वो इमेज वर्चुअल होती है। ऑब्वियस सी बात है कि जैसे कोई छोटी सी चीज़ है, ठीक है, एक छोटा सा टीथ ही क्यों ना हो, जब आपको आप इस तरीके के मिरर से उसको देखोगे तो आपको कैसी दिखाई देगी, बहुत बड़ी इमेज दिखाई देगी, लेकिन एक्चुअल में क्या वो इतनी बड़ी है? नहीं, तो आप उसको वर्चुअल ही कहोगे ना। तो क्या करता है ये, एक एनलार्ज और वर्चुअल इमेज बना करके देता है। Doctor use it for examine ears, nose, throat and eyes.
डॉक्टर्स जो हैं, आप अगर कभी देखो तो उनके पास अलग-अलग तरीके के इक्विपमेंट्स होते हैं जिसमें आपको शायद ये मिरर्स ना दिखाई दें क्योंकि वो अंदर की तरफ लगे होते हैं। वो अपनी आंखों से दूसरे तरफ से देखते हैं तो उनको नज़र आ जाता है क्या कि आपके कान के अंदर क्या है। बहुत छोटा होता है हमारे कान के अंदर का ये जो होल है, तो इसमें देखने के लिए वो उसका यूज़ करेंगे ताकि उनको जो भी गंदगी अंदर है वो आसानी से दिख जाएगी या कुछ भी प्रॉब्लम अगर कान में है। इसी तरीके से आँखों के अंदर, आँखें भी हमारी छोटी होती है, लेकिन अगर डॉक्टर्स को आँखों को ऑपरेट करना है, ठीक है, उन्हें ट्रीट करना है, तो उनको क्या चाहिए कि ये जो छोटा सा पार्ट है वो एनलार्ज होकर के दिखे। तो आंखों के अंदर जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं वो एनलार्ज कैसे होंगी, वो मिरर की मदद से होती हैं। कौन से मिरर की मदद से? Concave. क्योंकि Concave क्या करता है, भले ही वर्चुअल इमेज बनाए लेकिन उसको बड़ा करके आपको दिखा देगा, है ना। जैसा मैंने आपको बताया, वर्चुअली ज़रूरी नहीं कि हमारी आँख इतनी बड़ी दिखे, है ना। जब आप मिरर से देख रहे हो बड़ी दिख रही है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि वो वर्चुअल इमेज है, ठीक है। तो ये बिगर और वर्चुअल इमेज बनाता है जिसका यूज़ डॉक्टर्स करते हैं इस मिरर का, कहाँ पे, आँख, आपके ईयर्स, नोज, थ्रोट को एग्जामिन करने के लिए। साथ ही साथ आप डेंटिस्ट के पास तो जाते ही होंगे, तो डेंटिस्ट भी आपके जो दांत है उनके गम्स को चेक करने के लिए, आपके टीथ एंड गम्स को चेक करने के लिए जो डेंटिस्ट हैं वो भी जो मिरर्स का यूज़ करते हैं या फिर जो इक्विपमेंट यूज़ करते हैं वो उनमें इसी तरीके के ग्लासेस का, इसी तरीके के मिरर्स का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन थी अपने concave mirror की। Also concave mirror concentrates the light falling on it into a narrow beam. अब क्या होता है ना कि हम जो concave mirror है, concave mirror क्या करता है, आपने आपके जो हेडलाइट्स हैं या आपकी जो टॉर्च है उसको देखा होगा, इसके अंदर आपने देखा होगा बल्ब लगा रहता है, लेकिन जैसे ही आप अपने बल्ब, तो नॉर्मल बल्ब है, आप उसको light ऑन करोगे और वो रोशनी देगा। तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि अगर ये हमारे घर में लगा होता है या फिर हमारे रूम में लगा होता है, तो जैसे ही मैं अगर इसको ऑन करती हूँ तो क्या होता है, पूरे घर में रोशनी फैल जाती है। लेकिन जब टॉर्च आप ऑन करते हो तो टॉर्च की light जो है वो एक ही जगह पर जाती है, ठीक है। ऐसा आप देखते हो कि जिस एरिया में आप देखना चाहते हो वहाँ पर आपको उसकी रोशनी दिखाई देगी, लेकिन पूरे उसमें नहीं फैलती। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पर पीछे लगा रहता है concave mirror. Concave mirror का काम क्या होता है कि जो भी light एनर्जी निकल रही है, जो light की रेज निकल रही है, उसको ये फैलने नहीं देता, उसको ये क्या कर देता है, कंसंट्रेट कर देता है। Concentrate the light following on it into a narrow beam, ठीक है। आप आगे concave mirror लगा हुआ है, light आई, इसने क्या किया, उसको फैलाने की बजाय क्या कर दिया, एक तरीके से कॉन्सेंट्रेट कर देता है, ठीक है। तो concave mirror की ये भी प्रॉपर्टी है कि ये light रेज को या फिर जो भी रिफ्लेक्टिंग रेज होती है उसको क्या करता है, उसको ये एक पॉइंट में कॉन्सेंट्रेट कर देता है।
अब इसका एप्लीकेशन कहाँ है? इसका एप्लीकेशन है आपका टॉर्च में। टॉर्च में आप ये देख पाते हो कि जैसे आप टॉर्च ऑन करते हो तो ये पूरे रूम में ना फैल फैल करके कहाँ दिखता है आपको, किसी एक कंसंट्रेटेड पॉइंट पर या फिर जो भी ऑब्जेक्ट आप देखना चाहते हो वहां पर आपको ये light दिखती है। साथ में दूसरा एग्जाम्पल जो है वो है कार की हेडलाइट्स। कार की हेडलाइट्स में भी आपने देखा होगा, क्योंकि जैसे ही आप कार की हेडलाइट ऑन करते हो या बहुत अंधेरी जगह पर आप खड़े हैं तो आपको नज़र आता है कि जो कार की रोशनी है वो एक ही लाइन में जाती हुई नज़र आती है या एक जगह कॉन्सेंट्रेट होती है। क्योंकि अगर अपन ने नॉर्मल बल्ब लगा दिया तो क्या होगा, नॉर्मल बल्ब लगा देने से जो आपकी light है ना वो फैल जाएगी। कहाँ फैल जाएगी? आसपास पूरी जगह, और सामने डिस्टेंस पर हमें light देखनी होगी, हमें कुछ ऑब्जेक्ट देखना होगा, वो हम नहीं देख पाएंगे क्योंकि light जो इधर उधर फैल चुकी है। जब आप light को कॉन्सेंट्रेट कर देते हो तो आपको दूरी तक का बता देती है कि आगे तक क्या क्या चीज़ें हैं, मतलब light आपकी सिर्फ रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ जा रही है, किसी एक पॉइंट पर, या फिर आप सीधे समझ सकते हो कि आपकी जो रोड है या सड़क है उसी पर ही आपको light दिखाई देगी। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया होगा कि concave mirror क्या करता है। Concave mirror जो है वो स्मॉल, बिगर और इन्वर्टेड इमेज बनाता है, ठीक है। इसलिए हम इसका यूज़ जो है वहाँ डॉक्टर्स के जितने इक्विपमेंट्स हैं जिसमें उनको चीज़ों को एनलार्ज करके देखना होता है वहाँ हम इसका यूज़ करते हैं। क्योंकि concave mirror क्या करता है, जब हम डिस्टेंस को बढ़ा देते हैं तो ये इमेज को छोटा दिखाता है, लेकिन जैसे जैसे आप पास करोगे ये इमेज को बड़ा कर देगा और बहुत पास में बहुत लार्ज और अपराइट कर देगा, राइट right? इसके अलावा हमने ये देखा कि ये क्या करता है, ये light रेस को कंसंट्रेट कर देता है, ठीक है। Concentrate the light following on it, जिसके ऊपर आता है और उसको कंसंट्रेट करके, जैसे कोई light इस तरह से आपके मिरर पर आ रही है तो ये क्या करेगा, उसे कंसंट्रेट करके एक पॉइंट में क्या कर देगा, से मर्ज कर देगा। तो इसीलिए इसका यूज़ हम कहाँ पर करते हैं, इसीलिए इसका यूज़ हम टॉर्च में करते हैं और हमारी कार की हेडलाइट्स में करते हैं, जहाँ पर हमें एक कंसंट्रेटेड या नैरो बीम की ज़रूरत होती है, ठीक है, ताकि हमारी light इधर उधर ना फैले और हम उसको कॉन्सेंट्रेट कर दें और वो जो हम देखना चाहते हैं सिर्फ हमें वही दिखाई दे, ठीक है। जैसे आप सिंपल से समझिए कि आप कार से जा रहे हैं, अंधेरा रास्ता है, अगर आपकी light में concave mirror लगा हुआ है तो क्या होगा, आपका जो हेडलाइट है उसमें जो मिरर है, ठीक है, concave mirror, वो light को इधर उधर फैलने नहीं देगा, आपको सिर्फ सड़क पे दिखाई देगा, ठीक है। अगर concave mirror नहीं है तो बस उतना ही फैल जाएगी light और कम एरिया में, मतलब जहाँ जहाँ आपकी कार जा रही है छोटे छोटे से डिस्टेंस पे एकदम ज़रा सा, बस वो आपको वही एरिया दिखेगा, तो उस केस में आप कार ड्राइव नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हो गया आपका concave mirror.
अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट जो कि है convex mirror. Okay, a convex mirror generally produces an erect and smaller image of the object. Okay, अब आ जाते हैं हमारे स्पून के उठे वाले उभरे हुए हिस्से पर, ठीक है, जो कि आपका इस तरीके का हिस्सा होता है, ठीक है। इस आपने जैसे स्पून को देखा तो आप देख रहे हो कि आप सीधे दिख रहे हो, ठीक, लेकिन कैसे दिख रहे हो, आप छोटे लग रहे हो। आप दूर से भी खड़े होकर देखेंगे तो आप छोटे से पूरे के पूरे आपकी जो इमेज है वो उसमें बन गई, राइट। तो ये क्या करता है, इरेक्ट मतलब वर्टिकल, सीधी एक और छोटी इमेज बनाता है। क्या याद रखना आपको, ये एक इरेक्ट एंड स्मॉलर इमेज बनाता है किसकी, ऑब्जेक्ट की। Convex mirror produces virtual images of the object spread over large area. जैसे कि हम स्पून में ही अपने आप को देख पा रहे थे, हम हम काफ़ी बड़े हैं स्पून से, या हम बहुत, हमारे लिए स्पून के लिए जो हमारा रूम का एरिया है वो काफ़ी बड़ा है। तो जब आप ऐसे करके स्पून में अपने आप को देखोगे तो आप देखोगे कि आप और आपका पूरा रूम उस छोटे से स्पून में दिखने लग जाता है। तो कॉन्वेक्स जो मिरर है वो क्या करता है, convex mirror जो है वो आपकी वर्चुअल इमेज बनाता है, क्योंकि रियल में तो हम ऐसे हैं नहीं, हम कैसे हैं, हम तो काफ़ी बड़े, रूम भी बहुत बड़ा स्प्रेड आउट है, लेकिन वो क्या करता है, छोटी इमेज बना देता है, मतलब वर्चुअल इमेज हुई वो। ओके, तो convex mirror produces virtual image of the object spread over large area. बहुत बड़े एरिया में जब आपकी इमेज होती है उसको ये क्या करता है, छोटे एरिया में कन्वर्ट कर देता है, ठीक। Convex mirror can not produces real image. Obvious सी बात है, convex mirror क्या करता है, बड़ी सी इमेज को एक छोटी इमेज में कन्वर्ट कर देता है, तो इसलिए ये क्या करता है, ये रियल इमेज नहीं बनाते। ओके, बहुत ही एक आध ही कोई एप्लीकेशन होती है जिसमें ये रियल इमेज बनाते हैं, लेकिन ऑल्दो सारी एप्लीकेशंस में convex mirror में जब भी आप देखोगे तो आपको रियल इमेज नहीं नजर आएगी, वर्चुअल इमेज ही नजर आती है। ओके, याद रखेंगे कॉन्वेक्स के बारे में, क्या याद रखेंगे, erect and small image, not real but कौन सी इमेज बनाते हैं, वर्चुअल इमेज। अब इसका कुछ अगर मैं एप्लीकेशन आपको समझाऊं तो पहला, rear view mirrors of vehicles. ठीक है, आपके व्हीकल में रियर व्यू मिरर्स लगे होते हैं, side glasses, okay, so that person driving is able to see most traffic behind him and her. आप ये जानते हैं कि इस तरीके के आप ग्लास में आप देखते हो तो आपको ये देखो, ये क्या है आपका एक्चुअल, ठीक है, बाहर आप देख रहे हो ना जब ग्लास के ये जो थोड़ा सा आ, ये जो आपको इमेज दिख रही है बाहर की, ये जो इमेज है ये आपकी एक्चुअल है, लेकिन जब आप मिरर में देखेंगे तो आपको ये जो पूरा का पूरा सीन है वो आपके इस छोटे से मिरर में दिखाई देना लग दिखाई देने लग जाता है। तो ये क्या है, यही है आपका convex mirror, जो कि क्या करता है, बड़े को छोटे में कन्वर्ट करके दिखाई दे रहा है, कन्वर्ट कर रहा है। Okay, so rear view Mirrors of vehicle so that person driving is able to see most traffic behind him. किसी भी पर्सन के पीछे कितना ट्रैफिक है, क्या रास्ता है, कौन पीछे से आ रहा है, कार आ रही है, ट्रक आ रहा है, इस चीज़ को चेक करने के लिए हम वहाँ पर इस तरीके के ग्लास का यूज़ करते हैं। एज रिफ्लेक्टर्स, ठीक है, पहला क्या देखा आपने, रियर व्यू मिरर की तरह हम इसका यूज़ करते हैं। दूसरा देखते हैं as reflectors in street lamps to diverge light over a large area. अब जब मैं आपको Concave पढ़ा रही थी, Concave के बारे में जब मैं आपको बता रही थी, तो Concave में हमने ये देखा कि ये क्या करता है, ये जो light फैली होती है उसको समेट करके एक बीम में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, क्या करता है, बड़े एरिया में जो light फैली रहती है उसको छोटे से बीम में कन्वर्ट करेगा, उसको समेट लेता है। अब ये जो Convex mirror है ये क्या कर रहा है, ये क्या करता है, light को स्प्रेड करता है, फैलाता है। ओके, सो एक्चुअल में जब भी इस तरीके के मिरर पे हम आपको लेंसेज समझाएंगे इसी से रिलेटेड कॉन्वेक्स और कॉन्वेक्स लेंसेज, उसमें क्या होता है, जब भी light रे पड़ती है तो वो light रे क्या होती है, बैंड हो जाती हैं, तो वो हमें फैली हुई नज़र आती हैं। ठीक है ना। तो ये क्या करता है, जो concave mirror है, convex mirror है, उसका यूज़ हम एज आर रिफ्लेक्टर करते हैं। कहाँ पर, स्ट्रीट लैम्प्स में, ताकि जो light है वो लार्ज एरिया में क्या हो सके, डाइवर्स हो सके, फैल सके। Used for making sun glasses and telescope. साथ ही साथ हम इसका यूज़ किस लिए करते हैं, सन ग्लासेस बनाने के लिए और टेलीस्कोप के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं, ताकि हमें आसानी से बड़ी सी जो इमेज है वो छोटी में कन्वर्ट होकर के दिख सके। ठीक है, सो ये आपका हो गया Convex mirror, जिसमें आपको याद रखना है जो कि इरेक्ट, जो कि जनरली कैसी इमेज प्रोड्यूस करे, इरेक्टेड एंड स्मॉल इमेज। ठीक है, जो ये जो मिरर्स होते हैं वो वर्चुअल इमेज बनाते हैं, जो कि बड़े एरिया में फैली हो उसकी छोटी करके एक वर्चुअल इमेज बना देंगे। Convex mirror जो है वो रियल इमेज नहीं बनाते। ओके, सो ये तो हो गया आपका नॉर्मल कॉन्वेक्स के बारे में मैंने आपको बताया और Concave के। चलिए इसके कुछ और यूजेस देख लेते हैं कि स्फेरिकल मिरर के एक्चुअल में कहाँ कहाँ यूज़ हैं। चलिए तो पहले चलते हैं Concave के पास। Concave mirrors are converging, converge कर देते हैं, मतलब जैसा मैंने आपको बताया कि जो concave mirror है ना उसे अपन कन्वर्जिंग मिरर भी कहते हैं। कौन सा मिरर कहते हैं, कन्वर्जिंग। कन्वर्जिंग मतलब क्या, बड़े से light जहां आपकी डिस्पर्स है उसको क्या कर देता है, कॉन्सेंट्रेट कर देता है एक पॉइंट पर। ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, कन्वर्जिंग। इस तरह से अगर कोई लाइट्स हैं फैली हुई तो ये क्या करेगा, उनको एक पॉइंट में कन्वर्ज करेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट समझ में आएगा कन्वर्जिंग का। ओके, तो Concave mirror are converging, they are used to collect light. और सिंपल वर्ड है कि ये light को कलेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। Concave mirror are converging, they are used to collect light, energy, sound and TV signal. ठीक है, ये क्या क्या कलेक्ट करने का काम करता है। जब आप और फर्दर हायर स्टडीज़ में देखेंगे, हायर स्टडीज़ जब आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये light के साथ साथ साउंड और टीवी सिग्नल्स को भी क्या करता है, कॉन्सेंट्रेट करने का काम करता है, कन्वर्स करने का काम करता है। ठीक, तो इसी के पर डिपेंड करते हुए इसकी कुछ और एप्लीकेशंस हैं। Concave mirrors, uh, mirrors are used to convert sunlight at a point which becomes very hot. अब ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, मेरी light जो है वो हर जगह फैली हुई है, ठीक, लेकिन जब मैं light को क्या कर दूं, कॉन्सेंट्रेट कर दूं, ठीक, सबको समेट लूं और एक पॉइंट पर ला करके उसको क्या कर दूं, उसे इंसिडेंट कराऊं या उसको कहाँ पर दिखाऊं, एक ही पॉइंट पर आकर के अगर वो मिले। बहुत सारी light है जो इधर उधर फैली हुई है, अब मैंने क्या किया, सबको समेटा और एक light एक पॉइंट पर जा करके छोड़ दिया। तो light में क्या है, एनर्जी है, हीट एनर्जी भी जनरेट करेगी वो light. तो क्या होता है कि जैसे ही concave mirror की मदद से आप जो सनलाइट है उसको किसी एक पॉइंट पर ला करके कॉन्सेंट्रेट करा देते हो तो वो जो हिस्सा है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। This property makes it useful for solar heaters and solar cookers. ठीक है, इसकी ये प्रॉपर्टी जो है वो उसको कहाँ पर यूज़ करवाती है, वहाँ जो आप इसको सोलर हीटर्स में या सोलर कुकर्स में देखोगे, आप देखोगे कि इन सभी तरीके के जो सोलर सिस्टम बने होते हैं, सोलर की एनर्जी से, सोलर मतलब क्या होता है समझ में आता है ना, सोलर मतलब होता है सनलाइट के यूज़ से अगर कोई चीज़ अपना काम कर रही है, सनलाइट के यूज़ से अगर इलेक्ट्रिसिटी बन रही है, ठीक है, तो वो एनर्जी जो सन से मिलती है उसको हम सोलर एनर्जी कहते हैं। ठीक है, तो जैसे concave mirror का फंक्शन है कि ये क्या करता है, पूरी जो light है जो फैली हुई होती है उसे कॉन्सेंट्रेट करके एक पॉइंट पर लाता है, वो जहाँ जो भी पॉइंट होता है वो गर्म होने लगता है। तो इसकी ये जो प्रॉपर्टी है उसका यूज़ हम कहाँ पर करते हैं, उसका यूज़ हम करते हैं सोलर हीटर्स में, सोलर कुकर्स में। ठीक है, वहाँ पर जो ग्लास लगा होता है वो concave mirror टाइप होता है, जिसकी मदद से जो सनलाइट है वो आए और सीधे आपके इक्विपमेंट पर जाए, जो कि एक फिक्स्ड पॉइंट पर जाकर के या फोकस पॉइंट पर आकर के मिले और वहाँ का उतना एरिया जो है वो हीटअप हो जाए, गर्म हो जाए और उस हीट का यूज़ हम कर सकें। Huge concave mirrors are used in telescope to form images of distant star and planets. ठीक है, बहुत बड़े जो concave mirrors होते हैं उनका यूज़ हम कहाँ करते हैं, उनका यूज़ हम टेलीस्कोप में करते हैं।
To form images of distinct star and planets. बहुत दूरी के जो स्टार्स या प्लैनेट्स हैं उनको देखने के लिए, ठीक है, क्योंकि वो दूरी पर हैं तो ये कॉन्सेंट्रेट करके आपको एक इमेज दिखाएगा, भले ही वो वर्चुअल इमेज है, लेकिन आप उसकी मदद से समझ पाओगे कि कहाँ कौन-कौन से प्लैनेट्स हैं, स्टार्स हैं, इसमें क्या हो रहा है, ठीक है। तो टेलीस्कोप में जो है वहाँ पर भी हम concave mirror का यूज़ करते हैं। Okay, concave mirrors are used of cars and in torches. जैसे मैंने आपको बताया था कि जो light होती है ना, हेडलाइट्स किसकी, आपकी कार्स की या टॉर्चेस की, ठीक है, वहाँ पर भी आपकी जो कार की हेडलाइट है या टॉर्च है उसमें भी हम किसका यूज़ करते हैं, उसमें भी हम concave mirror का ही यूज़ करते हैं, ठीक है, ताकि जो light है फैली हुई वो कॉन्सेंट्रेट हो जाए। The light reflects from the mirror and converge to form a bright beam. Actual में क्या होता है कि जैसा आप देख रहे हो कि मैं हर बार डायग्राम कैसा बना रही हूँ, अगर Concave का बना रही हूँ इस तरह से, ठीक है, तो light इस पर आ रही है और वापस से एक पॉइंट पर जा रही है, तो कैसे जा रही होगी, रिफ्लेक्ट हो ही रही होगी, ऑब्वियस सी बात है कि उससे टकरा के वापस आ रही होगी। तो ये जो light है ये इस तरह से टकराती हैं, ओके, और आकर के एक पॉइंट पर मिलती हैं, ठीक है, ऐसे जा कर के और इंसिडेंट होती हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि एक रिफ्लेक्टिंग एंगल और इंसिडेंट एंगल होता है, लास्ट क्लास में आपको समझाया था कि अगर इस तरह के का मिरर है, ठीक है ना, उस पर कोई light रे जा रही है तो वो उसी एंगल से वापस आ जाएगी। तो ये सभी जिस पॉइंट पर आकर के मिलती हैं, ठीक है, उस पॉइंट को ये हॉट कर देती हैं, गर्म कर देती हैं, ठीक है ना। So when an object is very close to a concave mirror, okay, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट concave mirror के बहुत करीब है, it forms an enlarge and erect image of the object. ये क्या करता है, उसकी एक बहुत बड़ी सी और इरेक्ट इमेज बना देता है, right. This property make it useful for, ठीक है, हम इसकी दोनों प्रॉपर्टी देखी, पहली तो वो प्रॉपर्टी जिसकी मदद से light को कन्वर्ज करके एक पॉइंट पर ले आए, ओके। अब हम देख रहे हैं कि उसकी दूसरी प्रॉपर्टी क्या, उनसी प्रॉपर्टी कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट इसके बहुत पास में आता है तो उसे बहुत ज़्यादा एनलार्ज और इरेक्ट इमेज में कन्वर्ट कर देगा। तो this property make it useful for dentist to see enlarge image of the teeth in the mouth of the patients, people to see concave mirror for doing makeup and shaving. और साथ साथ में क्योंकि बड़ा दिखाना है हमें तो इसके लिए हम इसको जनरली पार्लर्स में और जो आपके शेविंग वाले जो भी ग्लासेस होते हैं कि हमें बहुत पास का पास लाए तो हमें थोड़ी एनलार्ज इमेज दिख जाए, तो वहाँ पर इस तरह के, के मिरर्स का हम यूज़ करते हैं। ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ओके। तो आपको इसकी दोनों ही यूजेस या दोनों ही प्रॉपर्टी को याद रखना है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट कि convex mirror का यूज़ क्या था। तो convex mirror forms an erect and diminished diminished image of an object. They are useful to obtain a wide view of an object of an area. They are used for, आप तो बस इसका जो आपका ग्लास है, कार का जो ग्लास होता है, रियर व्यू मिरर जो होता है, आप उसको याद रखिए कि rear view mirrors of cars as they give a smaller and wider view. आपको छोटा और बड़ी जगह का एक व्यू उस इमेज के अंदर या उस ग्लास के अंदर देखने को मिल जाता है। Security mirrors in an area to cover a larger view. साथ में साथ आप सिक्योरिटी मिरर्स में भी इस तरीके के मिरर्स को देखोगे जहां पर सिक्योरिटी पर्पस के लिए कि आपको बहुत बड़े एरिया को देखना है तो उस बड़े से एरिया को आप एक छोटे से ग्लास में देख पाते हो। साथ में आपने रास्तों पे कई बार Convex mirror को देखा होगा, ठीक है ना। वो convex mirror आपको रास्ते में दिखता होगा कि एक छोटा सा सर्कुलर टाइप का या स्फेरिकल आपको एक ग्लास दिखता होगा जिसमें आप दूर से आ रहे हैं लेकिन बहुत सारी कारें यहाँ से वहाँ से आते हुए आपको नज़र आ जाती हैं, ठीक है। तो आज हमने समझा कि Concave और convex mirror क्या होता है और इनके यूज़ कहाँ कहाँ पर है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो कि है लेंसेज, जो हम कवर करेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में। टिल then आप हमारी Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, जहां पर आपको जैसे ही आप Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट को, आ, को टाइप करते हैं, उसे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से एक स्क्रीन मिलेगी जिसमें आपको जो भी क्लास है आपकी वो आप सेलेक्ट करिए। आपको बहुत सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे, आप जो भी पढ़ना चाहते हैं उस आप उस पर क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको ये इस तरीके की विंडो दिखेगी। इस विंडो में नीचे के आप देखोगे तो आपको चैप्टर वाइज वीडियो दिखेंगे। यहाँ पर जाइए, जो भी चैप्टर आप पढ़ना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आप रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स पढ़ना चाहते हैं, आप उसको क्लिक करें तो आपको टॉपिक्स, उसके सब टॉपिक्स सब कुछ नज़र आना शुरू हो जाएंगे, राइट। जैसे ही आपने क्लिक किया, कोई भी टॉपिक सेलेक्ट किया, एक वीडियो ओपन हो जाएगा जिसको आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, राइट। एंड उसके बाद अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप अपने दूसरे दोस्तों के साथ जो कि आपसे छोटी या बड़ी क्लास में हो उनके साथ भी इसे शेयर करें, क्योंकि हमारे पास Kindergarten से लेकर के क्लास 12th तक के सभी ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हैं। ओके, तो चलिए मिलते हैं हम हमारी नेक्स्ट क्लास में। Till then stay happy, stay healthy and thank you so much.